भार्टी ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस की जिल अधिक जोगेंदर पाल कपूर ने सदर से सुतंतर चुनाब लड़ने की दाविदारी पेश की है उन्होंने कहा कि अगर कongress party उन्हें टीकर देती है तो वेसदर से कongress party लिए चुनाब लड़ेंगे और मजदूर वो शोशिस्पमास के लोगों के कल्यान के लिए कारे करेंगे उन्होंने मक्यमंद जी वीरवद सिंग से मांग करती हुए कहा कि उन्हें कौंग्रस पार्टी का टिकरती अन्यतावे सुतंतर चुनाब लड़ेंगे उन्हें कहा कि रासनिती अब कुछ रासनितिक परिवारों की इच्छाओं पर सीमित होकर रह गई है अंत में भी मांग करती हैं कि रासनितीक परिवारों की वजाए अन्यत को चुनाब लड़ने का मौका दिया जाए और जोगेंदर पाल कपूर वीरवद सिंग के समर्थकों में एक माने जाते हैं उन्होंने कहा कि कोई कॉंग्रेस के दामन छोड़ कर भासपा में चला जाए इसका उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस और भासपा में कुछ ही परिवारों का अधित्य है तदह इस परिपेक्ष में वे एक साधारन परिवार से संबंध रखते हुई अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं जो आज तक राजनितिक पार्टियां हैं वो इस पे विचारी नहीं करती हैं कुछ लोगों के लिए चुनिंदा लोगों के लिए जॉब्स निकाली जाती है पड़े लिखे लोगों के लिए कोई जॉब्स नहीं है हिमाचल प्रदेश में कोई बड़ी इंडस्ट्री नहीं है तो इन बातों को आज तक अजादी के बाद कोई ध्यान नहीं दिया गए। मंडी एक पिशड़ा वक्षेतर है, खास कर मंडी में बेरोजगारों की संख्या पड़े लिखों की इतनी है कि मेरे खाल किसी भी डिस्ट्रिक्वेश हिमाचल प्रदिस में ऐसी भी कारी नहीं है। इस विदान सभा से चुनाव के रूप में ठोक है। जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो कुछ परिवारों का धिपत्य हो गया। जैसे कि कॉंग्रेस में पंड़ सुखराम जी हैं, अनिल शर्मा जी हैं, मैं ये नहीं बोल रहा कि वो क्यों गय क्या गया, उनकी अपनी र वो उनके रेलेटिव यहां से होंगे। सधार आदमी को इन पॉलिटिकल पार्टीज के पास कोई समय नहीं है, कि वो वहाँ से को एक अच्छा पढ़ा लिखाना उजवान चुड़ें, वार की रूप में मैं अपने को उमिदवार पेश कर रहा हूं मंडी का सिच्वेसी से साथ ही राजा बीर भजदर सिंग जी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर वो मंडी चुनाब खेतर से इलेक्शन लड़ते हैं तो मैं उनके लिए ये सीट छोड़ने को तेयार हूं